नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज पार्ट नंबर है थर्टीन। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन के बारे में, जो कि एग्जाम में पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हो चुके हैं और आप सभी के आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। आज के इस वीडियो में पूरे हम पचास क्वेश्चन हिंदी साहित्य के आप लोगों को इसमें क्वेश्चन आंसर सहित बताएंगे, जो कि आप सभी के एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल होंगे। और ये सारे क्वेश्चन पिछले कई सालों से रिपीट भी हुए हैं और आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट भी हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, वीडियो लंबी हो सकती है क्योंकि क्वेश्चन इसमें पचास पूरे हैं, ठीक है। तो ये अगर सीरीज आप कंप्लीट कर देते हैं तो आने वाले एग्जाम में आपको बहुत सारी हेल्प मिलने वाली है। आपके सामने जो क्वेश्चन पेपर होगा, इस वीडियो से काफ़ी सारे क्वेश्चन आप लोगों को आपके एग्जाम में, आपके क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेंगे। तो बिना देरी के वीडियो में पूरा बने रहिएगा। चलिए आज की सीरीज को स्टार्ट करते हैं। जिन छात्रों का जो भी क्वेश्चन होगा, जो भी क्वेरी होगी, वीडियो के लास्ट में पूछ लीजिएगा। और हाँ, ये video B S, B A first year, second year, third year, तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है और सभी इंडिया के सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए है, क्योंकि हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सभी यूनिवर्सिटी में कंपलसरी है और सभी में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप सभी को मालूम है कि B.A First Year में सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव यानी कि मल्टीपल बेस पे आते हैं। एक क्वेश्चन रहेगा, चार ऑप्शन रहेंगे, एक सिलेक्ट करके आप लोगों को जो सही होगा वो मार्कशीट पे फिल करना होगा। तो ये तो खास बात यह है कि फर्स्ट ईयर वाले छात्रों के लिए तो ये वीडियो पूरी तरह इंपॉर्टेंट है। सेकेंड ईयर वाले और थर्ड ईयर वाले के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोविड की वजह से इस बार जो सत्र आ, सत्र आया है, यानी कि जब एग्जाम होंगे दूसरे सत्र में आने वाले, तो इसमें कुछ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव मल्टीपल बेस पे ही होंगे सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में, ठीक है। क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करते हुए बहुत सारे कम क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे और ज़्यादातर ऑब्जेक्टिव बेस पर ही होंगे एग्जाम। ओके, तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन कौन सा है आज की सीरीज में। लिखा है कि रीत काल किस काल की, किस काल के बाद आता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, इसलिए मैंने इसे टॉप पे रखा है। लिखा है कि वर्तमान, बी नंबर भक्तिकाल, सी नंबर आदिकाल और डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो रीत काल जो है वो किस काल के बाद आता है, जिन छात्रों को मालूम बेशक कमेंट करके वो आंसर बता सकते हैं। राइट आंसर इसका हो जाएगा फिलहाल भक्तिकाल। हम इसका राइट आंसर आपको बताएंगे इस वीडियो सभी का, लेकिन आने वाले दिनों में जब टेस्ट स्टार्ट होगा तो इन सारे क्वेश्चनों का आंसर आप सभी को ही बताना होगा, तो ध्यान से क्वेश्चन का आंसर समझिएगा। राइट आंसर भक्तिकाल हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है रीत काल का अंतिम श्रेष्ठ कवि किसे माना जाता है। नंबर एक है Padmakar, B number Matiram, C number Dev और डी नंबर है बिहारी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा रीत काल का जो अंतिम श्रेष्ठ कवि माना जाता है वो माना जाता है पद्माकर को, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा ए नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन लिखा है कि रसिकानंद की रचना किस कवि ने की? ऑप्शन आपको मिलेंगे कबीर, तुलसी, ग्वाल, गोप। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ग्वाल। रसिकानंद के रचनाकार जो है वो कवि है, कवि ग्वाल जी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से अष्टयाम किसकी रचना है? बिहारी भूषण, जसवंत सिंह और अगला ऑप्शन है देव। क्वेश्चन समझिएगा, अष्टयाम किसकी रचना है, ठीक है। ऑप्शन मिल जाएंगे आप लोगों को ये, इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर देव। अगला क्वेश्चन है कि शिवराज भूषण में अलंकारों की कितनी संख्या है? नंबर है कि 105, बी नंबर 520 और सी नंबर है 220 और डी नंबर 600। तो फिलहाल क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 105। शिवराज भूषण में अलंकारों की जो संख्या वो 105 है, इसलिए राइट आंसर ए हो जाएगा। दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी होगी क्योंकि आप सभी को मालूम है कि हिंदी में सब-, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाने वाले है वो इस वीडियो में इंक्लूडेड है, यानी पूरे 50 क्वेश्चन है, तो वीडियो लंबी होगी लेकिन पूरा देखते रहिएगा। अगर आप वीडियो पूरा देखते हैं तो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कुंदन को राग फीको लगे झलके अति आंगन चारू गोराई पंक्ति किसकी है? तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे मतीराम, बिहारी, देव, जयसिंह। तो ये जो पंक्ति है वो मतीराम की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ओके, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि छत्र प्रकाश किस प्रकार का काव्य है? नंबर एक चरित्र काव्य, बी नंबर प्रहसन काव्य, सी नंबर गीत नाट्य काव्य और डी नंबर है रासो काव्य। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जो छत्र प्रकार है वो चरित्र काव्य, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रीत काल के कौन से प्रसिद्ध कवि भारतेंदु के पिता थे? नंबर एक है गिरधर दास, केशव, गिरधर कवि राय और डी नंबर में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, गिरधर दास। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से श्रृंगार लतिका किसकी रचना है? नंबर एक है Dev, B number Padmakar, C number Bhojraj और डी नंबर है द्विज देव। क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर द्विज देव, ठीक है। श्रृंगार लतिका किसकी रचना है वो है द्विज देव की, ठीक है, डी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रीत काल को श्रृंगार काल किसने कहा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ तो ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे डॉक्टर सत्येंद्र रामचंद्र शुक्ल, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र और डी नंबर नागेंद्र। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रीत काल को श्रृंगार काल विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने कहा था, इसलिए राइट आंसर सी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि भाषा भूषण के रचयिता कौन है? नंबर एक देव, जसवंत सिंह, भूषण और ग्वाल। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर जसवंत सिंह। ओके, अगला क्वेश्चन है कि इनमें से रीतबद्ध कवि कौन है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। लिखा बिहारी ठाकुर घनानंद देव। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से जो रीतबद्ध कवि कवि कौन है वो है बिहारी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सहजोबाई किस काल की कवयित्री है? ठीक है, नंबर एक है वर्तमान, भक्तकाल, आदिकाल और रीतकाल। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जो सहजोबाई है वो रीतकाल की कवयित्री है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा डी नंबर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है रीतकाल का प्रमुख विषय क्या है? नंबर एक प्रेम, श्रृंगार, ज्ञान और विषय शक्ति। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान दीजिएगा इस पर। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर श्रृंगार। अगला क्वेश्चन है कि शिवा बावनी के लेखक कौन है? नंबर एक मतिराम, भूषण, जसलीन और डी नंबर है देव। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा शिव बावनी के लेखक भूषण जी है, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि डॉक्टर नागेंद्र रीतकाल का प्रवर्तक किसे मानते हैं? ऑप्शन आपको मिल जाए केशवदास, रहीमदास, मतीराम, भूषण। ठीक है, तो यहाँ पर रीत लिखा है पर काल नहीं लिखा, तो आप लोग समझ लीजिएगा रीत काल ये कुछ वर्ड हो सकते हैं लिखने में मिस्टेक हो गए होंगे, उसे आप लोग इग्नोर कर दीजिएगा। ठीक है, हम आपको बता देंगे कि वाकई यहाँ पर हो क्या जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाए वो है दोस्तों हो जाएगा ए नंबर केशवदास। ठीक है, डॉक्टर नागेंद्र जी रीतकाल का प्रवर्तक केशवदास को मानते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि निम्नलिखित में से पद्माभरण किसकी कृति है? नंबर एक घनानंद, भूषण, पद्माकर, केशवदास। क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा पद्माभरण, वो है पद्माकर की कृति, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि रीत काल में रीत शब्द का प्रयोग किस अर्थ में हुआ है? नंबर आपको मिल जाएंगे ऑप्शन के धर्म, वेद, परंपरा, काव्यांग निरूपण। तो जो रीत काल में रीत शब्द का प्रयोग हुआ है वो उस अर्थ के लिए हुआ है, उसका नाम है काव्यांग निरूपण। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में आपके आ सकता है इस बार फिर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि निम्न में से रसराज किसकी कृति है? नंबर एक देव बिहारी, मतिराम, रहीमदास। तो रसराज जो है वो मतिराम की कृति है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ये सारे सब कवि हैं या फिर ऐसा कह सकते हैं आप लेखक हैं। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, ये मत बहुत सारे छात्र होंगे जिनको नहीं मालूम होगा देव जी के बारे में, मतिराम जी के बारे में, बिहारी जी के बारे में, रहीम दास बारे में, तो ये सारे कवि हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि देव किसके दरबारी कब थे? ऑप्शन मिल जाएंगे जय सिंह, नागेंद्र, भवानी सिंह, नरसिंह। ठीक है, नरसिंह। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जो देव थे वो भवानी सिंह के दरबारी कब थे। क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से राम सतसई के रचयिता कौन है? नंबर एक राम सहाय दास, बी नंबर है नागरी दास, बी नंबर सी नंबर है पद्माकर और डी नंबर है आलम। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा नंबर ए राम सहाय दास। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रीतकाल में रचित अधिकांश काव्य किस प्रकार के हैं? नंबर एक है मुक्तक, चंपू, कथा काव्य, प्रबंधक। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रीतकाल में, ठीक है, रीतकाल में रचित अधिकांश जो काव्य है वो मुक्तक है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ओके, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सुजान चरित के रचनाकार कौन है? नंबर एक सूदन भूषण और मतीराम केशोदास का। क्वेश्चन का जो राइट आंसर होता है वो होता है सूदन। सुजा सुजान चरित के रचनाकार सूदन है, इसलिए राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि रसभूषण किसकी कृति है? नंबर एक निजाम खां की, बी नंबर शेख निसार की, सी नंबर है याकूब खां की, डी नंबर में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर याकूब खां की है रसभूषण। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से मैं बोल रहा हूँ फिर से कि वीडियो को बिना स्किप किए ध्यान से पूरा देखते रहिएगा। ये सभी टॉप क्वेश्चन है आप सभी के एग्जाम के लिए। लिखा है कि राधा सुधा शतक के रचनाकार कौन है? ऑप्शन आपको मिलेंगे। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इसमें से श्री हरि जी, यानी कि सी नंबर। जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लिखे उसे आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या फिर आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन अलंकार ग्रंथ नहीं है? नंबर एक भाषा भूषण, बी नंबर है पद्मा मरण और सी नंबर है रस रहस्य और डी नंबर है वाची भूषण। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन अलंकार ग्रंथ नहीं, वो है रस रहस्य। ठीक है, सी नंबर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने श्रृंगार काल को कितने भागों में बांटा है? नंबर एक आठ, तीन, पंद्रह, सात। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा श्रृंगार काल को जो बांटा वो तीन भागों में बांटा है, राइट आंसर बी नंबर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि नौ सतरंग के रचनाकार कौन है? नंबर एक है बेनी प्रवीण, बी नंबर है देव, सी नंबर है आलम और डी नंबर है पृथ्वी सिंह। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा नौ सतरंग जो है, नौ सतरंग के रचनाकार बेनी प्रवीण जी है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा ए नंबर। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा देखते हैं। लिखा है कि निम्न में से बिहारी जी, निम्न में से बिहारी जी की भाषा क्या है? नंबर एक हिंदी, ब्रज भाषा, परिनिष्ठित ब्रज और डी नंबर है अवधि। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा निम्नलिखित में से जो बिहारी जी की भाषा है वो परिनिष्ठित ब्रज है, इसलिए राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि स्नेह सागर का संपादन किसने किया? नंबर एक है पद्माकर, लाला भगवान दीन, सी नंबर जायसी और डी नंबर है सेनापति। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा स्नेह सागर का संपादन लाला भगवान दीन ने किया था, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से देव ने किस नए संचारी भाव की उद्भावना की है? नंबर एक छल, विषाद, विवर्त, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा निम्नलिखित में से देव ने जो नए संचारी भाव की उद्भावना की उसका नाम है छल। राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रीत काल को अंधकार काल किसने कहा? नंबर एक है त्रिलोचन ने, बिहारी ने, बोधा ने, केशवदास ने। तो रीत काल को अंधकार काल त्रिलोचन ने कहा था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ए नंबर है, हो जाएगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में कई बार आ चुका है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि छत्र प्रकाश किसकी कृति है? नंबर एक है घनानंद की, और बी नंबर है मतीराम की, सी नंबर है देव की, और डी नंबर है बिहारी की। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर छत्र प्रकाश जो है वो देव की है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रीत काल को कला आ, कला आ, काल किसने कहा? नंबर एक है बिहारी, बोधा, डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल और डी नंबर है रसलीन। तो रीत काल को कला काल कहा है डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल ने, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से रीत काल कवि कौन नहीं है? ऑप्शन आपको मिली गए रसखान, बेनी, याकूब खां, दुल्हा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रसखान जी रीत काल के कब नहीं है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा इसका ए नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि श्री कृष्ण रचित किसकी, श्री कृष्ण चरित्र किसकी रचना है? नंबर एक लाल कवि की, सोमनाथ की, श्रीधर की, सुरति की, सुरति मिश्र की। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सुरति मिश्रा की है, मिश्र की है, ठीक है, सुरति मिश्र की श्री कृष्ण चरित्र रचना है, इसलिए राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि शब्द रसायन किसकी कृति है? नंबर एक Ghananand, B number Bihari, C number Dev, D number इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा शब्द रसायन देव जी की कृति है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि भूषण को कवि भूषण की उपाधि किसने दी थी? नंबर एक देव, सोलंकी राजा रुद्र ने, सी नंबर गोप ने और डी नंबर है ग्वाल ने। तो भूषण को भूषण की जो उपाधि मिली थी वो सोलंकी राजा रुद्र ने दी थी, इसलिए राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि रीतकालीन काव्य की विशेषता नहीं है, मतलब निम्नलिखित में से रीतकालीन काव्य की विशेषता कौन नहीं है? नंबर एक रीत निरूपण, राष्ट्रीय भावना, चमत्कार प्रदर्शन, श्रृंगार की प्रमुखता। राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का बी नंबर, राष्ट्रीय भावना रीतकालीन काव्य की विशेषता नहीं है।
अगला क्वेश्चन है कि लक्षण ग्रंथ का अभिप्राय क्या है? नंबर एक है प्रहसन, बी नंबर है महाकाव्य, चरित्र काव्य, काव्यांग निरूपक। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा लक्षण ग्रंथ का अभिप्राय काव्यांग निरूपक है, ठीक है। लक्षण ग्रंथ का अभिप्राय काव्यांग निरूपक से, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा डी नंबर। अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रसराज कृत किसकी है? ठाकुर की, बिहारी की, मतिराम की, देव की। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर मतिराम, ठीक है। राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर मतिराम। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि इश्क लता के रचनाकार का नाम, नंबर एक है बोधा, ठाकुर, आलम, देव। तो इश्क लता के जो रचनाकार हैं वो बोधा हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि रसनिधि का वास्तविक नाम क्या है? नंबर एक सुजान सिंह, जय सिंह, नरसिंह, पृथ्वी सिंह। तो रसनिधि का वास्तविक नाम है पृथ्वी सिंह, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर होता है वो होता है डी नंबर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि रीत काल में रचित अधिकांश काव्य किस प्रकार के हैं? नंबर एक चंपू, कथा काव्य, मुक्तक, प्रबंधक। ये शायद क्वेश्चन ऊपर रिपीट हुआ है तो फिर से आ रहा है, ध्यान दीजिएगा। कोई कोई क्वेश्चन एग्जाम में भी कई बार रिपीट हो जाते हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर मुक्तक, ठीक है। रीत काल में रचित अधिकांश काव्य वो मुक्तक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कवित्व रत्नाकर किसकी रचना है? नंबर एक पद्माकर, भूषण, देव, सेनापति। राइट आंसर हो जाएगा कवित्व रत्नाकर सेनापति की रचना है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि हरनी, हरनी के नयनानु ते हरनी के नयन में कौन सा अलंकार है? हरनी के नयनानु ते हरनी के नयन में कौन सा अलंकार है? नंबर एक श्लेष, रूपक, यमक, प्रतीप और डी नंबर है अतिशयोक्त, ठीक है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर यमक प्रतीप, इसमें अलंकार है, इसलिए राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि रीत काल को क्या कहते हैं? नंबर एक है वर्तमान काल, भक्ति काल, पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रीत काल को उत्तर मध्यकाल भी कहते हैं, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा डी नंबर। ध्यान दीजिएगा, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रीत काल को रीत काल नाम किसने दिया? नंबर एक है पंद्रह नागेंद्र, रामचंद्र शुक्ल और डॉक्टर रामकुमार वर्मा। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रीत काल को रीत काल नाम रामचंद्र शुक्ल ने दिया था, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, क्या हो जाएगा सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि हिंदी के किस काल में लक्षण ग्रंथों का निर्माण हुआ? ऑप्शन मिल जाएंगे आदिकाल, रीतकाल, भक्तिकाल और लास्ट ऑप्शन है रीतकाल। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हिंदी के किस काल में लक्षण ग्रंथों का निर्माण हुआ, वो है रीतकाल। राइट आंसर हो जाएगा इसका डी नंबर।
बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है कि ललित ललित ललाम के रचयिता कौन है? नंबर एक है मतीराम देव रसलीन भूषण। ललित ललाम के जो रचनाकार हैं वो हैं श्री ए, श्री मतिराम जी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। ललित ललाम की रचयिता या रचनाकार मतिराम जी, इसलिए राइट आंसर ए हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जो हिंदी के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन हुए थे वो यहीं पर कंप्लीट होते हैं। अगर ये आप क्वेश्चन अच्छे से पढ़ के जाते हैं तो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। अगर आप और कह कहेंगे कमेंट में और आप बहुत सारे कमेंट करेंगे कि हिंदी से रिलेटेड और भी सारे सर टॉप क्वेश्चन बताइए जो कि एग्जाम के लिए हेल्पफुल होने वाले हैं, तो और भी टॉप फिफ्टी की चीज़ में जल्द आप सभी के सामने पेश करूंगा जो कि आपके एग्जाम में कई बार रिपीट हुए क्वेश्चन होंगे और आपके एग्जाम में आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होने वाले होंगे, ठीक है। तो बस आप लोग कमेंट करिए किस सब्जेक्ट का आपको मॉडल क्वेश्चन पेपर चाहिए, हम आप तक प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे। चैनल पर पहली बार तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इन सभी क्वेश्चन अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम चैनल से हमारे ज्वाइन हो जाइए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर ये सारे क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, ठीक है।